हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Virad Dubey और एक बार फिर से आपके समक्ष हाजिर हुआ हूं। जैसा कि आप सब लोगों को बहुत इंतजार था कि सर आप ये जो पुस्तक है जिसके बारे में लगातार बोला जा रहा था कि जल्दी से लेकर के आइए, तो वो कब लेकर के आएंगे? तो ये किताब आप देख सकते हैं, भारत का स्वतंत्रता संघर्ष। आज ये पहला लेक्चर है, आपके समक्ष हाजिर हो चुका है ये लेक्चर। आशा करते हैं कि आप सब लोगों ने जो पहले मेरे जो तमाम सारी सीरीज थी, जिस तरीके से उनको बहुत ज़्यादा प्यार भरे तरीके से स्वीकारा था, उसी तरीके से आप इस आ, कह सकते हैं सेशन को भी अच्छी तरीके से और ये पूरा का पूरा जो कार्यक्रम है इसको भी अच्छी तरीके से अपनाएंगे, समझने का प्रयास करेंगे, नोट्स बनाने का प्रयास करेंगे। आधुनिक भारत को लेकर के मैंने इससे पहले भी कई सारी चीज़ें, कई सारे इवेंट्स आप लोगों को दिए हैं। जैसे कि अगर आप देखेंगे तो मैंने आपको आधुनिक भारत का इतिहास अभी हाल ही में तकरीबन एक डेढ़ महीने पहले ही मैंने इस सेशन को समाप्त किया है, जो कि आधुनिक भारत का इतिहास था। आ, स्पेक्ट्रम बुक को सरलीकृत किया था आपके समक्ष। उससे पहले, बहुत पहले, तकरीबन एक साल पहले प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप देख सकते हैं। आधुनिक भारत का इतिहास विपिन चंद्र जी की किताब से ही किया गया था, लेकिन वो विपिन चंद्र जी की जो किताब थी वो आधुनिक भारत का इतिहास थी। आज जो हम विपिन चंद्र जी की किताब पढ़ रहे हैं वो है भारत का स्वतंत्रता संघर्ष। दोनों किताबों में अंतर है। ये हिंदी माध्यम कार्यान्वयन निदेशालय दिल्ली विश्वविद्यालय द्वारा प्रकाशित है। विपिन चंद्रा जी, मृदुला मुखर्जी, आदित्य मुखर्जी, सुचेता महाजन इत्यादि इसमें लेखकगण हैं। तो इनकी जो किताब है, इस वाली किताब से काफी अंतर है, इसमें दोनों में काफी अंतर है। ये ज्यादातर एनसीईआरटी बेस्ड है, ये पूरी तरीके से एनसीईआरटी, आपको एनसीईआरटी जो है वो पुरानी विपिन चंद्रा की एनसीईआरटी आती थी, उसके चैप्टर्स आपको इसमें मिल जाएंगे। और इसको, ये वाली किताब को मैंने थ्रू एमसीक्यू कवर कराया हुआ था, ठीक है। इस वाली बुक को अगर आप देखेंगे तो इसको मैंने एमसीक्यू के माध्यम से कवर कराया था। चैप्टर वाइज चैप्टर मैंने खुद एमसीक्यू बनाए थे और उन एमसीक्यू के माध्यम से सारे चैप्टर्स को मैंने आपको समझाने का प्रयास किया था। ये तो मैंने आप लोगों को लगातार पन्ने दर पन्ने पढ़ाया है, ठीक है। और अब इसकी बारी, इसकी बात कर लेते हैं तो ये एक करंट में सेशन चल रहा है, हिस्ट्री ऑन मैप, आप इसको भी बहुत अच्छे तरीके से देख रहे हैं। इसमें हम प्राचीन इतिहास से लेकर के संपूर्ण इतिहास, जो भारत का आधुनिक इतिहास तक का जो समय आएगा, सब में जो जहां जहां भी मैपिंग का इस्तेमाल होगा उन टॉपिक्स को, उन चैप्टर्स को उठा करके मैं आपको मैप के थ्रू पढ़ा रहा हूं। हैंडमेड मैप्स होते हैं, मैं आपके सामने मैप बनाता हूं, लोकेशंस रिप्रेजेंट करता हूं और आप उसे देखते समझते हैं। तो अब बारी है भारत के स्वतंत्रता संघर्ष की। तो सब लोग हैं तैयार, हाँ या नहीं? भारत का स्वतंत्रता संघर्ष, विपिन चंद्रा जी की जो ये किताब है, इसको पढ़ने के लिए सब लोग तैयार रहिए। आगे बढ़ेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई आज है पंद्रह तारीख, लेकिन कल तक ये छूट अवेलेबल है। पंद्रह तारीख आज है और आज ही से मेरा बैच शुरू होगा शाम छह बजे, ठीक है। शाम छह बजे आप मुझसे जुड़ना ना भूलें। शाम छह बजे मैं आधुनिक भारत के इतिहास के साथ इसकी शुरुआत करने जा रहा हूं। मैं इतिहास की शुरुआत करूंगा। इतिहास मेरे द्वारा शुरू किया जा रहा है हिंदी माध्यम के बैच में। जब आप हिंदी माध्यम के बैच में एडमिशन लेंगे तो आपको मुझसे पेड बैच में पढ़ने का मौका मिलेगा। मैं आपको वहाँ पर पढ़ाते हुए दिखूंगा। तो आप ज़रूर मेरे से जुड़ना चाहते हैं तो पेड बैच में जुड़ें। और ये पेड बैच मुख्यतः अगर हम देखेंगे तो छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की इसका प्राइस है, लेकिन क्योंकि अभी भी दिवाली सेल चल रही है इसलिए आप विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करके शीघ्र अतिशीघ्र इस बैच में एडमिशन लें। बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का ये पड़ जाएगा। किसी भी अन्य जो वहाँ पर अवेलेबल हैं कोड्स ऑलरेडी, उनको लगाने की आवश्यकता नहीं है। या फिर आप अगर किसी से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारा कोड लगा दो, तो भी इतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। You can use Virad live code, और जितना आप कोड यूज़ करते हैं हमारा, उतना हमें पता चलता है कि आप हमारे कितने निकट हैं। हमें भी आपके प्रेम स्वरूप ये कोड प्राप्त होते हैं। तो चलिए, दस नवंबर से इसका ओरिएंटेशन हुआ था, पंद्रह तारीख से आज शाम छः बजे से किस इसकी क्लास शुरू हो जाएगी। सोलह तारीख इसमें इस वैलिडिटी की अंतिम तिथि है, इस वैलिडिटी की, वरना फिर ये छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का हो जाएगा। साथ ही साथ आप ऑप्शनल लेना चाहते हैं, ऑप्शनल कोई भी सब्जेक्ट लेना चाहते हैं, जैसे हिंदी साहित्य हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा प्रिय होती है, तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो भी आप इसमें विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करके तेईस तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आप इसको ले सकते हैं, वरना ये अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे की पड़ती है। तो अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे की बजाय thirteen thousand nine hundred ninety nine में दिवाली सेल ऑफर का इस्तेमाल करके प्राप्त किया जा सकता है। चलिए अब हम शुरुआत कर लेते हैं अपने सेशन की, और मैं आपको सबसे पहले आज जो किताब है उस किताब में जो चैप्टर्स दिखे हुए हैं, टोटल फोर्टी चैप्टर्स हैं। अगर आप देखेंगे तो ये जो बुक है, ये जो बुक है इसमें तकरीबन चालीस अध्याय हैं, चालीस अध्याय, ठीक है, इसमें तकरीबन चालीस अध्याय हैं, फोर्टी चैप्टर्स हैं, फोर्टी टॉपिक्स हैं। इन चालीस अध्यायों में क्या-क्या चीजें हैं पहले आइए उसको देख लेते हैं। आज इंट्रोडक्शन है इस चैप्टर का, कुछ और विशेष नहीं, हम केवल ये बताने का प्रयास करेंगे कि किसमें हमको क्या-क्या चीजें पढ़नी है। जैसे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात करते हैं, ये अध्याय नंबर एक है। इसमें हम जानेंगे कि अध्याय अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कब से शुरू हुआ, क्यों शुरू हुआ, ठीक है, उसके पीछे क्या कारण रहे होंगे और उसके क्या परिणाम रहे इत्यादि के बारे में हम जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में होगा। इसी तरीके से जब हम चैप्टर नंबर टू की तरफ पहुंचेंगे तो आप देखिए इसमें क्या लिखा है, नागरिक और आदिवासी विद्रोह। नागरिक आदिवासी विद्रोह में कई सारे नागरिक विद्रोहों के बारे में चर्चा होगी, जनजातीय विद्रोह हैं उनके बारे में चर्चा होगी, ठीक है। नागरिक विद्रोह, नागरिक विद्रोह, जनजातीय विद्रोह, जनजातीय विद्रोहों की चर्चा होगी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले के भी ये विद्रोह हैं और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद के भी कुछ विद्रोह आपको इसमें देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, संथाल विद्रोह है, कोल विद्रोह है, रंपा विद्रोह है, ये सब इसमें देखने को मिलेंगे। ठीक है, संथाल, कोल, रंपा, इस तरीके के विद्रोह जो हैं, ये सारी चीजें आपको इस टॉपिक में, इस पर्टिकुलर चैप्टर में पढ़ने को मिल सकती है। बिरसा मुंडा विद्रोह जनजाति विद्रोहों में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बिरसा मुंडा विद्रोह भी हम इसी में देखेंगे। बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा विद्रोह या आंदोलन जो भी, ठीक है। तो ये चीज आपको टॉपिक नंबर, जो अध्याय नंबर दो है उसमें देखने को मिलेगी। इसी तरीके से अध्याय तीन में जब पहुंचेंगे तो अठारह सौ सत्तावन के बाद किसान आंदोलन और किसान विद्रोह जो हुए हैं उनके ऊपर चर्चा होगी। खास तौर से इनमें जो चर्चा होने वाली है वो नील किसान आंदोलन जो थे, नील विद्रोह जिन्होंने किया था, तो आप लोगों ने नील विद्रोह के बारे में सुना होगा, ठीक है। तो हम इसमें हम इसमें नील विद्रोह के ऊपर चर्चा करेंगे। नील विद्रोह कह दो या फिर नील आंदोलन कह दो, एक ही बात है। पाबना विद्रोह, पाबना ये भी एक तरीके का आ, किसान आंदोलन है जिसके ऊपर हमारी चर्चा रहेगी। अठारह सौ तिहत्तर के आसपास ये हुआ है। नील विद्रोह अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ साठ के आसपास आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा दक्षिण भारत में एक आंदोलन हुआ जिसको हम लोग दक्कन आंदोलन कहते हैं। क्या बोलते हैं? दक्कन आंदोलन, दक्कन आंदोलन। तो हमें दक्कन आंदोलन भी इसी टॉपिक में पढ़ना होगा। तो हम जन, जल्दी जल्दी से ये सारी चीजें देख रहे हैं कि भाई किस टॉपिक में क्या क्या चीजें हमें कवर करनी है। जैसे यहाँ पे देखें कांग्रेस की स्थापना का मिथक। कांग्रेस से रिलेटेड इस टॉप इस किताब में दो तरीके के चैप्टर्स दिए हुए हैं। एक तो है कांग्रेस की स्थापना का मिथक और एक है कांग्रेस की स्थापना का सच। तो जो कांग्रेस की स्थापना का मिथक है, बेसिकली इसमें जो इसके संस्थापक कहे जाते हैं ह्यूम, ठीक है, ह्यूम, एओ ह्यूम, एओ ह्यूम की एक रिपोर्ट है, उस रिपोर्ट के ऊपर यहाँ पर चर्चा होगी। वो रिपोर्ट क्या है उसको हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। उस रिपोर्ट, ये गोपनीय रिपोर्ट कही जाती है और माना जाता है कि जो एओ ह्यूम है ये थोड़ा भारतीय राष्ट्रवादी रहे हैं, उनकी सोच ऐसी कुछ रही है। तो उनकी रिपोर्ट किस तरीके की है उसके ऊपर यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा रहेगी। इसके अलावा अगर हम चैप्टर नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं जिसमें कांग्रेस की स्थापना के सच के बारे में कहा गया है, तो इसमें कई सारी चीजें हमको पढ़ने को मिलेंगी। राष्ट्रवाद यहाँ से शुरू हुआ है तो राष्ट्र निर्माण जो है, राष्ट्र निर्माण जो है उसके लिए किस प्रकार के कदम उठाए जाने चाहिए, इसके ऊपर एक सोच देखने को मिलती है। तमाम सारे इसी को ध्यान में रखते हुए राष्ट्रीय कार्यक्रम हमको देखने को मिलते हैं। राष्ट्रीय कार्यक्रम तमाम सारे हमको इसमें जो है वो राष्ट्रीय कार्यक्रम देखने को मिलते हैं।
इसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो इसमें एक ऐसा समय आता है कि भाई राष्ट्र का निर्माण करना है, राष्ट्रीय आंदोलन चलाना है, तो इसको ने, इसका नेतृत्व कौन करेगा, नेतृत्व को तलाशा जाएगा कि कौन कांग्रेस को लेकर के आगे चले, कौन आंदोलन को लेकर के आगे चले। उपनिवेशवाद विरोधी जो राष्ट्रवादी विचारधाराएं हैं उनका निर्माण होना शुरू होता है। और ख़ास तौर से हम इसमें देखेंगे कि कांग्रेस की स्थापना में और राष्ट्रवाद के निर्माण में ह्यूम की क्या भूमिका है, ह्यूम की भूमिका, ए ओ ह्यूम की जो भूमिका है वो क्या है, वो भी हमें इसी टॉपिक में देखने को मिलेगा। देन चैप्टर नंबर सिक्स है सामाजिक धार्मिक सुधार एवं राष्ट्रीय जागरण। सामाजिक धार्मिक सुधार और राष्ट्रीय जागरणों में सबसे पहली बात तो जब आप राष्ट्रीय जागरण की बात कर रहे हैं, सामाजिक धार्मिक सुधार की बात कर रहे हैं, तो इन सुधारों में सबसे प्रमुख सुधार जो है वो रूढ़िवादी विचार जो है, रूढ़िवादी रूढ़िवादी विचार, रूढ़िवादी विचार। अब आप इन्हें रूढ़िवादी विचार कह लें या फिर आप इन्हें अंधविश्वास कह लें, अंधविश्वासों का एक माया जाल फैला हुआ है वो, उसके खिलाफ आवाज उठाना, ठीक है। तमाम प्रकार के बौद्धिक मापदंड जो है वो रखना, बौद्धिक मापदंड रखना या स्थापित करना, तभी जाकर के रिफॉर्म्स हो सकते हैं, तभी सुधार हो सकता है। सांस्कृतिक वैचारिक संघर्ष जो है वो हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तमाम प्रकार की जो सांस्कृतिक ढाल है वो हमको देखने को मिलेंगी। सांस्कृतिक ढाल जो है वो क्या है, ठीक है, सांस्कृतिक विचार क्या हैं, सांस्कृतिक विचार क्या हैं, इन सब चीजों को हमको इस चैप्टर में देखने को मिलेगा। ये टॉपिक जो है वो इन्हीं चैप्टर्स को लेकर के बना हुआ है। तो सामाजिक धार्मिक सुधार और राष्ट्रीय जागरण, ये आपका टॉपिक नंबर सिक्स है या चैप्टर नंबर सिक्स है। फिर उसके बाद सेवेंथ में आ जाएंगे औपनिवेशिक अर्थतंत्र की मीमांसा। ये एक अध्याय हमको देखने को मिलेगा जिसमें आ, खास तौर से जो गरीबी है, गरीबी की क्या समस्याएं हैं, और एक तरफ गरीबी की समस्या है और एक तरफ औद्योगिक विकास है, ठीक है। तो गरीबी की समस्या, गरीबी की समस्या, इसके अलावा औद्योगिक विकास, औद्योगिक विकास जो है, इस औद्योगिक विकास की क्या भूमिका है, ये हम लोगों को समझने को पड़ेगा, मिलेगा। आ, क्योंकि औद्योगिक विकास है तो विदेशी पूंजी का यहाँ पर आवागमन होता है, तो विदेशी पूंजी, पूंजी और जो ये विदेशी पूंजी के जो निवेश इत्यादि हैं, इनकी क्या भूमिका रही है भारतीय इतिहास में, इसको हम समझेंगे। भारतीय इकोनॉमिक डेवलपमेंट है बेसिकली भारत में, वो भी कॉलोनियल रूल्स के दौरान, जिस समय औपनिवेशिक शासन चल रहा है तो किस प्रकार की चीजें चल रही हैं। और जब ये सब चीजें बहुत चलती हैं तो इसी दौरान जो है स्वशासन की मांग भी उठती है, स्वशासन की मांग। तो इनके ऊपर हमारी चर्चा रहेगी, तो इनको हम समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है।
चैप्टर नंबर एट की अगर हम बात करें, अध्याय आठ की बात करें, लोगों ने बोलना सीख लिया है तो उसके ऊपर अब रोक लगाया जाएगा। उसका रीजन ये है कि सरकार के खिलाफ भी आवाजें उठने लगी हैं। तो इसमें आप 1878 का जो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट है, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट, इसके बारे में पढ़ेंगे। सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो हैं, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, इन्होंने खुल करके सारी चीजें बोलना शुरू किया है, तो सरकार ने इनका भी विरोध किया। ठीक है, सरकार ने क्या किया, सुरेंद्रनाथ बनर्जी का भी विरोध किया। तो उनके क्या संघर्ष रहे हैं उनके बारे में हम लोग जानेंगे। उनको जेल भेज दिया गया था, क्यों भेज दिया गया। इसी तरीके से एक और व्यक्तित्व है तिलक। तिलक, तो तिलक के ऊपर राजद्रोह का आरोप लगता है, उन्हें जेल भेजा जाता है। फिर वो निकलते हैं बाहर, बाहर निकल करके फिर वो उसी तरीके की चीज़ों में इन्वॉल्व होना शुरू हो जाता, इन्वॉल्वमेंट उनका शुरू हो जाता है। तो उसके बाद उनको पुनः जो है जेल भेजा जाता है, फिर से जेल जाना उनका, फिर से जेल जाना। इन सब चीज़ों के ऊपर हमारी चर्चा रहेगी कि वो क्या कंडीशंस थी, क्यों भेजा गया था जेल। ठीक है, आगे बढ़ेंगे तो औपनिवेशिक विधायिका अगला टॉपिक होगा हमारा, औपनिवेशिक विधायिका का राष्ट्रीय इस्तेमाल, यानी कॉलोनियल रूल में जो आ, आ, विधायिकाएं आई हैं, लेजिस्लेचर्स आए हैं, उनका किस प्रकार से इस्तेमाल हो रहा है राष्ट्रीय कार्यक्रमों में, उसके बारे में टॉपिक नंबर या अध्याय नंबर नौ है। तो इसमें खास तौर से हमको 1861 के अधिनियम के बारे में पढ़ना पड़ेगा। 1861 का अधिनियम, ठीक है, 1861 का अधिनियम बहुत फेमस अधिनियम है। थोड़ा सा ऐतिहासिक पृष्ठभूमि इसकी हमें देखनी पड़ेगी, इतिहास के दृष्टिकोण से किस प्रकार से इंपॉर्टेंट है ये देखना पड़ेगा। इसके अलावा विधान परिषदें जो हैं उनका क्या नया रूप है, उन नए रूप को समझेंगे। साथ ही साथ जब अधिनियम 1861 देखेंगे तो एक और अधिनियम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है अठारह सौ बानवे, अठारह सौ बानवे का एक्ट जो है, ये सब गरमपंथी नरमपंथी विचारधारा के जो कांग्रेस के कार्यकर्ता थे उनकी डिमांड्स के अकॉर्डिंग चल रहा था, लेकिन उसमें भी किसी न किसी प्रकार से ब्रिटिश सरकार लाग लपेट कर रही थी, बस केवल एक्ट्स पे एक्ट्स लाने का प्रयास कर रही थी। तो इस सब चीजों के पीछे जो है राष्ट्रवादियों की क्या भूमिका है, राष्ट्रवादियों की क्या भूमिका है, उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। वास्तविक रूप में यहाँ पर जो राष्ट्रवादी हैं वो उदारवादी राष्ट्रवादी हैं और उनकी डिमांड्स हो रही हैं, उसके अकॉर्डिंग जो है अलग अलग एक्ट्स बनते चले आ रहे हैं। आगे चल करके देखेंगे तो अगला चैप्टर, अगला टॉपिक जो है हमारा वो है बंग भंग और स्वदेशी आंदोलन। ठीक है, स्वाभाविक सी बात है, इसमें हम बंगाल विभाजन के बारे में पढ़ रहे होंगे। इस टॉपिक में हम बंगाल विभाजन के बारे में पढ़ रहे होंगे। ठीक है, ये टॉपिक हमारा किसको कवर करेगा, बंगाल विभाजन को कवर करेगा।
बंगाल विभाजन जब होगा, स्वाभाविक सी बात है कि इसका विरोध किया जाएगा, विरोध स्वरूप कुछ आंदोलन चलाए जाएंगे, उन विरोध स्वरूप चलने वाले आंदोलनों के ऊपर चर्चा रहेगी। तो एक नई राह पकड़ लेगा आंदोलन, नया एक जोश जो है उस समय देखने को मिलेगा। और ये सब चीजों के पीछे जो विरोध और आंदोलन यहाँ चलेंगे, इसमें गरमपंथी विचारधारा जो है, गरमपंथी जो अभी संघर्ष करना शुरू कर चुके थे, नरमपंथियों के साथ उनके वैचारिक मतभेद होने लगे थे, तो गरमपंथी जो उदय है, वो उदय, कांग्रेस में उनकी पकड़ का मजबूत होना, ये सब चीजें हमको ज्यादा देखने को मिलेगी। स्वावलंबन का एक, एक नारा जो है गूंजना शुरू हो जाएगा, एक जो जिसको कह सकते हैं कि उदारवादी विचारधारा का धीरे धीरे यहाँ से अंत होता हुआ हमको देखने को मिलेगा। तो एक विशेष प्रकार के युग का अंत हमको देखने को मिल रहा होगा, एक नई जोश, नई खरोश ये हमको दिखाई देगा इस चैप्टर के दौरान। अध्याय 11 में आएंगे तो कांग्रेस विभाजन तथा क्रांतिकारी आतंकवाद का उदय, ये एक चैप्टर है जो कि हमको पढ़ना होगा, जिसमें हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि भाई नरमपंथियों की क्या, नरमपंथी असफल रहे, स्वाभाविक सी बात है। नरमपंथी जो हैं वो 1885 से लेकर के 1905 तक ये बहुत ज़्यादा सफल नहीं हुए, हालांकि कुछ सफलताएं मिली। तो इनके असफल होने के पीछे क्या रीज़न थे उसको समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। अध्याय 11 में उसको समझने का प्रयास करेंगे। साथ ही साथ कांग्रेस और कांग्रेस का ब्रिटिशर्स, पहले शुरुआत में देखेंगे कि आप सहयोग मिल रहा है, लेकिन बाद में ब्रिटिश सरकार जो है वो कांग्रेस के खिलाफ बहुत ज्यादा एक्शंस लेने शुरू कर देती है। तो कांग्रेस के प्रति जो है ब्रिटिश सरकार का रवैया क्या है, कांग्रेस के प्रति, कांग्रेस के प्रति ब्रिटिश सरकार का, ब्रिटिश सरकार का, सरकार का रवैया, और साथ ही साथ मुख्य तौर से इसमें जो पढ़ने का बात होगा वो कांग्रेस का सूरत सेशन होगा, कांग्रेस का सूरत सेशन, सूरत अधिवेशन, जिसमें विभाजन हो जाता है कांग्रेस का, जिसमें क्या हो जाता है, विभाजन हो जाता है, उसके बारे में खास तौर से इस चैप्टर में कवरेज रहेगी। और एक और चीज है कि 1909, 1909 का मॉर्ले मिंटो सुधार, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, ये लाने का प्रयास किया जाएगा और एक बार फिर से भारत को बरगलाते हुए ब्रिटिश सरकार दिखाई देगी। सेकंड, उसके बाद चैप्टर नंबर 12 की बात कर लेते हैं, 12 नंबर अध्याय की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर कुछ विशेष आंदोलन हमको देखने को मिलेंगे। प्रथम विश्व युद्ध हमको समझना होगा, प्रथम विश्व युद्ध, भारतीय राष्ट्रवाद, गदर आंदोलन।
तो प्रथम विश्व युद्ध की जो चुनौतियां हैं भारत के समक्ष किस प्रकार से प्रदर्शित हो रही हैं, ब्रिटिशर्स कैसे, अंग्रेजों ने कैसे भारतीयों का सहयोग लिया है वो, साथ ही साथ गदर आंदोलन, उसके बारे में पढ़ेंगे। गदर आंदोलन से ही एक प्रकार से भारतीय राष्ट्रवाद का जो संघर्ष है, संघर्ष जो है उसका संघनाद होना शुरू हो जाता है। गदर आंदोलन पढ़ेंगे तो एक प्रकरण जरूर पढ़ने को मिलेगा आपको, कामागाटा मारू प्रकरण। ये क्या है इसके बारे में हमको समझने को मिलेगा इसी टॉपिक के अंदर, ठीक है। तो ये भी हमको समझ में आ गया। कुछ धर्मनिरपेक्ष चरित्र जो है वो भी हमको समझ में आएगा उस समय भारत के राष्ट्रवाद का, तो वो हम देखेंगे। टॉपिक नंबर थर्टीन की अगर हम बात करते हैं, <clears throat> अध्याय तेरह की अगर हम बात करते हैं, तो अध्याय तेरह में होम रूल लीग है। अब स्वराज की मांग तेजी से बढ़नी शुरू हो जाती है, गरम पंथियों को सफलताएं जो हैं वो मिलनी शुरू हो चुकी हैं धीरे धीरे करके। तो अब इस चैप्टर में हमको यही पढ़ना होगा कि हम जो स्वराज की तरफ बढ़ रहे हैं, <clears throat> स्वराज <clears throat> या हम कह सकते हैं स्वशासन, स्वशासन इसकी तरफ जो बढ़ रहे हैं, इसको लेकर के यहां पर किस प्रकार के एक्टिविटीज हैं उनको हमको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ गरमपंथियों की सफलताओं के बारे में हम पढ़ रहे होंगे। कांग्रेस और लीग का इसी दौरान समझौता होता है, तो हम कांग्रेस लीग समझौता, लीग समझौते के ऊपर जरूर नजर डालेंगे, समझौता, क्योंकि क्योंकि ये सारी जो चीजें हैं ना, ये सब 1916 की एक्टिविटीज के अंतर्गत आती हैं। तो 1916 में ये वाली घटना भी घटित हो रही है, 1916 में ये सब चीजें भी चल रही हैं, तो आसपास की घटनाएं, इसलिए उनको कट, उसको जो है आ, कवर करेंगे। लेकिन जब ये एक्टिविटीज बढ़ेंगी तो स्वाभाविक सी बात है राष्ट्रवाद बढ़ेगा, और राष्ट्रवाद बढ़ेगा तो ब्रिटिश सरकार क्या करेगी, दमनकारी चक्र जो है वो चलाना शुरू करेगी। फिर इसके बाद गांधी जी का आगमन होगा भारत में। गांधी जी के आगमन में आ, मतलब इतिहास में आगमन होगा। इतिहास का जब उनकी शुरुआत होती है, गांधी जी के इतिहास की शुरुआत होती है, तो सबसे पहले हम दक्षिण अफ्रीका के बारे में पढ़ते हैं कि दक्षिण अफ्रीका में उनका आंदोलन जो है वो किस प्रकार का रहा। ठीक है, तो ये बात हमको स्पष्ट है कि दक्षिण अफ्रीका से ही उनको एक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति मिली हुई थी। सत्याग्रह आंदोलन उन्होंने वहां पे भी चलाए थे, तो उनका सत्याग्रह क्या है उसके बारे में, सत्याग्रह आंदोलनों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि सत्याग्रह आंदोलन बेसिकली होता क्या है, गांधी जी का सत्याग्रह क्या है। इसी दौरान फिर वो आप देखेंगे कि भारत वापस आएंगे, तो भारत वापसी भी उनकी पढ़ेंगे हम लोग, और भारत वापस आकर के उन्होंने किस प्रकार के कार्य किए, चंपारण, अहमदाबाद मूवमेंट वगैरह जो है, और रॉलेट सत्याग्रह जो है, इन सब चीज़ों के ऊपर हमारा दृष्टि रहेगी। ठीक है, तो मतलब चंपारण है, चंपारण है, अहमदाबाद है, अहमदाबाद है, खेड़ा है, ये सारे जो मूवमेंट्स हैं ये हमको पढ़ने होंगे। ठीक है, तो I hope कि आपको टॉपिक नंबर 14 समझ में आया होगा। 15 में जब हम चलेंगे तो यहाँ पर गांधी जी का असहयोग आंदोलन रहेगा, तो इसमें सिंपल सी बात है कि हम असहयोग आंदोलन के बारे में पढ़ रहे होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, पंद्रहवां जो अध्याय है ये असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 का है। इससे एक घटना जुड़ी हुई है चौरी चौरा, तो चौरी चौरा जो कांड है उसके बारे में भी हमारा डिस्कशन यहाँ पर रहेगा। ठीक, समझ में आ रही कि नहीं बात आ रही है? फिर चैप्टर नंबर 16 में चलेंगे तो किसान आंदोलन और राष्ट्रीय स्वाधीनता संघर्ष उत्तर प्रदेश में, मालाबार रीजन में और बारदोली रीजन में। तो ये अपने आप में इसमें लिखा हुआ है कि हमको यूपी, मालाबार रीजन और बारदोली इत्यादि में जो किसान आंदोलन है और जो राष्ट्रीय आंदोलन है उनके ऊपर चर्चा रहेगी। खास तौर से अवध किसान सभा की चर्चा होगी, मापिला विद्रोह जो हुआ या मोपिला विद्रोह जो हुआ है ना, अवध किसान सभा, अवध किसान सभा, मोपिला विद्रोह, साउथ में आपको मोपिला किसानों का आंदोलन आपको देखने को मिलेगा। तो इन सब चीजों के ऊपर चर्चा हमारी रहेगी और बारदोली सत्याग्रह तो इसमें रहेगा ही रहेगा, तो बारदोली सत्याग्रह बारदोली के नाम से ही है। ठीक है, क्लियर हो जाती बात। चैप्टर नंबर 17 में हम भारत में जो मजदूर वर्ग है और राष्ट्रीय आंदोलन में उसकी क्या स्थितियां हैं इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। चैप्टर नंबर 18 में गुरुद्वारा सुधार और मंदिर प्रवेश आंदोलन इत्यादि की चर्चा हुई है। जैसे आप इसमें खास तौर से अकाली आंदोलन की चर्चा करेंगे, अकाली आंदोलन, ठीक है, तो इस अध्याय में खास तौर से अकाली आंदोलन की चर्चा होगी। तमाम सारे सिख महंत हैं जो भ्रष्ट हो जाते हैं, उनको लेकर के आ, उन उनके इस रवैये के प्रति सुधार लाने का प्रयास किया गया है। वो सब चीज़ें हम किस प्रकार से छुआछूत विरोधी कार्य किए गए हैं वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। गुरुवायूर जो सत्याग्रह है वो हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा। वायकोम सत्याग्रह जो है उसके बारे में यहाँ पर चर्चा होगी। ठीक है, तो ये कुछ टॉपिक्स हैं जो चैप्टर्स हैं वो हमको इसमें देखने को मिलेंगे। अगले अध्याय की बात करें नाइनटीन्थ की, तो इसमें राष्ट्रीय आंदोलन में ठहराव के वर्ष, मतलब अब ये गांधी जी गिरफ्तार हुए हैं, फिर गांधी जी की रिहाई हुई है, फिर कुछ इलेक्शन पार्टिसिपेशंस चल रहे हैं तमाम बड़े बड़े लोगों के, नगर पालिकाओं में कुछ सुधार के कार्य किए जा रहे हैं, स्वराजी इसी चक्कर में फंस भी जाते हैं। शुरुआत में स्वराज पार्टी बनती 1923 में और फिर गांधी जी उसका थोड़ा सा विरोध तो करते ही हैं, लेकिन बाद में जब वो रिहा होकर के आते हैं तो कहते हैं कि ठीक कार्य किया उन्होंने। लेकिन उन्हें जो शंका थी कि राजनीति में प्रवेश नहीं करना चाहिए राष्ट्रवादियों को, फिलहाल अभी हमें प्रमुख रूप से आंदोलन विरोध रखना होगा, असहयोग रखना होगा ब्रिटिश सरकार के साथ में। तो फिर भी जो है स्वराजी अपना कार्य कर रहे होते हैं, लेकिन एट द एंड आप देखेंगे स्वराजियों के ऊपर कई प्रकार के संकट आएंगे, ब्रिटिशर्स उनके ऊपर आरोप प्रत्यारोप करेंगे, तो वो सारी चीजें आपको इस चैप्टर नंबर 19 में देखने को मिलेंगी।
चैप्टर 20 में भगत सिंह, सूर्यसेन और क्रांतिकारी आतंकवाद जो है वो हमको यहाँ पर आतंकवादी जो गतिविधियां हैं वो हमको देखने को मिलेंगी। देखिए मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि ये जो आतंकवादी गतिविधियां हैं इनको आज के आतंकवाद से नहीं जोड़ना है, ये बात बहुत स्पष्ट रूप से मैं बोल दूं। और मैंने जो शब्द लिखे हैं ये किताब में लिखे हुए शब्द हैं, मैं अपनी तरफ से इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, किताब में ही लिखे हुए शब्द हैं। तो आपको मैच्योर माइंड से समझना होगा what the mean is related to this word आतंकवाद, ठीक है। तो ये आतंकवाद ये वाला आतंकवाद नहीं है जिसको आज हम समझते हैं, ठीक है। और उस समय उग्र राष्ट्रवाद जो है उसको आतंकवाद के रूप में देखा जा सकता है, निस्संदेह देखा जा सकता है। और ब्रिटिशर्स ने ऐसी परिस्थितियां क्रिएट करी कि आतंक का सहारा हमें लेना पड़ा, उग्र राष्ट्रवाद का सहारा हमें लेना पड़ा, हथियार उठाने पड़े, अंग्रेजों के खिलाफ जो है प्रदर्शन करने पड़े। तो उन्हीं सब चीज़ों को यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। तो आप बहुत ही मेच्योर माइंड से इस वर्ड को यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा। बेसिकली इस टॉपिक में जो उत्तर भारत के क्रांतिकारी हैं, उत्तर भारत के उत्तर भारत के क्रांतिकारी, ठीक है, उत्तर भारत के जो क्रांतिकारी हैं उनकी जो क्रांतिकारी गतिविधियां हैं उनके ऊपर खास तौर से चर्चा होगी, ठीक है। चटगांव विद्रोह क्या हुआ है, क्रांतिकारी जो दर्शन है वो क्या है, क्रांतिकारी दर्शन का प्रतिपादन किस तरीके से भगत सिंह इत्यादि ने किया है, उन सब के ऊपर हमारा डिस्कशन रहेगा। इसी प्रकार से चैप्टर नंबर 21 है, लोगों के अंदर रोष बढ़ता चला जा रहा है। चैप्टर नंबर 22 है जिसमें हम खास तौर से सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में, जो गांधी जी का आंदोलन है उसके बारे में पढ़ेंगे। 1932 से 1942 में गांधी जी की एक्टिविटी किस तरीके से रही है और किस तरीके से अगर आप देखेंगे कि पुनर्संघर्ष जो है एक तरीके से शुरू हुआ। इस दौरान कांग्रेस थोड़ा सा बैकफुट पे आई थी, गांधी जी भी थोड़ा सा बैकफुट पे आए थे, लेकिन फिर से जब चीज़ों की डिमांड बढ़नी शुरू हुई 1932 में तो रीएक्टिव हुए हैं वो। तो उनके बारे में यहाँ पर, उस घटना के बारे में हम लोगों को यहाँ पर पढ़ना होगा कि पुनः जो संघर्ष आरंभ है वो किस तरीके से हुआ। और जब पुनः संघर्ष आरंभ हुआ तो सरकार ने क्या करना शुरू किया, अध्यादेश जारी करने शुरू किए। अध्यादेश, तो अध्यादेश चला चला करके ला ला करके सरकार चलाई जा रही है, तो अध्यादेश का राज है यहाँ पर। इन्हीं सब चीज़ों के विरोध में आप देखेंगे कि गांधी जी का अनशन भी हमको देखने को मिलेगा। गांधी जी का अनशन क्यों देखने को मिलेगा? क्योंकि ये देखिए 1932 की बात हो रही है, तो 1932 में राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज जो है वो हो चुकी हैं और गांधी जी खाली हाथ वापस लौट चुके थे लंदन से। तो उसके बाद उन्होंने फिर से आंदोलन शुरू किया। फिर यहाँ पर एक पूना पैक्ट होता है, पूना पैक्ट। पूना पैक्ट से पहले गांधी जी ने अनशन रखा हुआ है, तो गांधी जी का अनशन सांप्रदायिक पंचाट के का समर्थन जो तमाम सारे भारतीय दलों ने किया था उसके विरोध में उन्होंने अनशन किया, ठीक है। तो ये सभी सारी चीजें हमको इस टॉपिक में चैप्टर नंबर 22 में देखने को मिलेगी। चैप्टर 24 की बात करेंगे तो वाम पक्ष के उदय की बात हो रही है इसमें, ठीक है। वामपंथी दल जो है वो किस प्रकार से उदित हो रहा है उसके ऊपर चर्चा रहेगी। रणनीति पर बहस हमको देखने को मिलेगा अध्याय नंबर 25 में। रणनीति पर बहस का मतलब हो गया, आप देखेंगे कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज हुए तो फाइनली 1932, 1935 में एक एक्ट आया, 1935 में एक एक्ट आया जिसको बोला गया government of India act, Bharat शासन अधिनियम, भारत शासन भारत शासन अधिनियम आया। और जब भारत शासन अधिनियम आया तो इसके अनुसार जो है एक इसको इसको लोगों ने स्वीकार नहीं किया, कांग्रेस ने खास तौर से इसको स्वीकार नहीं किया, और इसमें जो है सरकार बनाने का एक प्रावधान दिया गया था। हालांकि 1937 में फिर चुनाव हुए जिसमें इलेक्शंस में पार्टिसिपेशन हुआ, लेकिन उसमें पार्टिसिपेट करना है कि नहीं करना है, सरकार बनानी है कि नहीं बनानी है, अगर हम सरकार में पार्टिसिपेट करेंगे तो जनता क्या सोचेगी हमारे बारे में, और क्या हम शुद्ध रूप से जो विरोध करना चाहते हैं वो कर पाएंगे कि नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि हम ही ब्रिटिशर्स का साथ देते हुए दिखाई देने लगेंगे, ऐसी भूमिका में तो नहीं रहेंगे। तो ये सब पशुपेश जो है वही रणनीति यहाँ पर बन रही है, उसी के ऊपर हमारी चर्चा यहाँ पर रहेगी। ब्रिटिश नीति जो है वो सत्ता की साझेदारी, ब्रिटिश नीति किस प्रकार से हमें देखनी है, सत्ता की साझेदारी ब्रिटिश नीति के अनुसार करनी है नहीं करनी है, ये डिस्कशंस इसमें रहेंगे, ठीक है। चैप्टर नंबर 26 में कांग्रेस शासन के 28 माह जो हैं उसके ऊपर डिस्कशन होगा। 1930 से 1940 के दशक का किसान आंदोलन हमको चैप्टर नंबर 27 में देखने को मिलेगा। इसमें किसान सभा का जो सम्मेलन है, उसका जो पहला सम्मेलन है उसका डिस्कशन होगा। कृषक संघ यहाँ पर तमाम सारे बनेंगे, उन कृषक संघों के बारे में डिस्कशन रखेंगे हम, ठीक है। कृषक संघ, किसान संघ बनेंगे तो उनके ऊपर डिस्कशन रहेगा। आ, आ, इसके अलावा अगर आप देखोगे तो जमींदारी जो उन्मूलन है उसकी मांग होगी। ये सब चीजें हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। जमींदारी, जमींदारी उन्मूलन, उन्मूलन की मांग। इसके अलावा सेकेंड वर्ल्ड वॉर इस समय शुरू हो चुका होगा, देख सकते हैं आप 1930 से 40 की बात हो रही है, तो इस समय सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो चुका होगा, तो उसके क्या इंपैक्ट होंगे। भारत में किसान आंदोलन इस दशक में एक तेभागा आंदोलन भी आपको देखने को मिलेगा। तेभागा बंगाल का आंदोलन है, बंगाल के किसानों का आंदोलन है, उनके ऊपर चर्चा रहेगी। आ, किसानों को लेकर के क्या राष्ट्रीय चर्चाएं चलेंगी उस समय, उनके ऊपर डिस्कशन रहेगा, ठीक है। चैप्टर नंबर 28 में देसी रियासतों की आज़ादी की लड़ाई, खास तौर से इसमें हम हैदराबाद के बारे में समझेंगे, हैदराबाद के बारे में समझ रहे होंगे। चैप्टर नंबर 29 में आप देखेंगे भारतीय पूंजीपति और राष्ट्रीय आंदोलन। भारतीय पूंजीपति और राष्ट्रीय आंदोलन की बात कर रहे हैं तो पूंजीवाद का विकास यहां पर हो रहा है, ठीक है, पूंजीवाद का विकास। तो भारत में पूंजीवाद का विकास, पूंजीवाद का विकास जो है वो किस प्रकार से हो रहा है उसको समझने का प्रयास किया गया है, तो उसको समझाया जाएगा, उसके बारे में मैं चर्चा करूंगा। राजनीतिक पहचान कैसे बनती है पूंजीवादी लोगों की, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, और पूंजीवादियों की क्या आशंकाएं हैं उनके ऊपर डिस्कशन हमारा इस टॉपिक में, इस चैप्टर में रहेगा। ठीक है, हाँ, तो आगे पढ़ेंगे तो थर्टी नंबर चैप्टर मिलेगा, अध्याय नंबर तीस मिलेगा, राष्ट्रीयतावादी विदेश नीति का विकास। अब राष्ट्रीयतावादी विदेश नीति, विस्तारवाद का बेसिकली इसमें विरोध किया जाएगा। ठीक है, जो औपनिवेशिक शासन का जो विस्तार है उसमें उसके विस्तारवाद जो है उसका, इसका क्या किया जा रहा है, इसमें विरोध किया जा रहा है, विरोध की चीजों को प्रदर्शित किया जा रहा है। तो ये विस्तारवाद के विरोध को लेकर के बनेंगी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में हम लोग समझेंगे, नेहरू जी की जो यूरोप यात्रा है उस दौरान वो कैसी है वो हम समझने का प्रयास करेंगे। फांसीवाद का विरोध जो है हमको देखने को मिलेगा, रूसी क्रांति का समर्थन देखने को मिलेगा, है ना, फांसीवाद का विरोध, रूसी क्रांति का समर्थन, रूसी क्रांति का समर्थन, ये हमको देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीजें हमको इस टॉपिक में देखने को मिलेंगी। प्रमुख है ये बात, थोड़ा सा फिलोसॉफिकल है, थोड़ा सा विदेशी जो राष्ट्रवाद है उसको समझ यहाँ पर विकसित किया जा रहा है। साम्राज्यवादी जो युद्ध हो रहे हैं, साम्राज्यवादी जो युद्ध हो रहे हैं, उनका उनके उनसे कैसे असहयोग किया जा सकता है और विश्व जो फोकस है उसका भारत की तरफ कैसे लाया जा सकता है, इन सब चीजों की दृष्टिकोण यहाँ पर है। चैप्टर नंबर 31 में देखेंगे तो सांप्रदायिकता का उदय और विकास। अब ये भारत के लिए एक दंश है एक तरीके का देखा जाए तो, भारत के राष्ट्रीय आंदोलन में एक काला धब्बा भी है ये। तो सांप्रदायिक जो चीजें हैं, सांप्रदायिक का यथार्थ मतलब क्या है, सांप्रदायिकता का मतलब क्या है, उसकी यथार्थता क्या है, इसके बारे में डिस्कशन रहेगा। मतलब ये भी थोड़ा सा फिलोसॉफिकल ही रहे शुरुआत में, थोड़ा सा दार्शनिक चिंतन जैसी चीजें आपको इसमें देखने को मिलेंगी। उपनिवेशवाद की क्या then है वो हमको यहाँ पर समझने को मिलेगा। आर्थिक दबाव क्या है उस समय भारत के ऊपर, सांप्रदायिकता के मुद्दे क्या हैं, खास तौर से ब्रिटिश सरकार की सांप्रदायिकता के आधार पर फूट डालो और राज करो की नीति, फूट डालो और राज करो, ये जो नीति है, ये जो नीति विदेश विदेशी शासकों की भारत में लाई गई है, उसका इंप्लीमेंटेशन वो क्यों कर रहे हैं और कैसे उसको इनसे लाभ हो रहा है। इसमें हिंदूवादी जो पुट है उसकी क्या भूमिका है वो भी हम डिस्कशन करेंगे। नरमपंथी सांप्रदायिकता का दौर चैप्टर नंबर 32 है। नरमपंथी सांप्रदायिकता में आप कुछ आरक्षण की मांगों को देखेंगे, हिंदू सांप्रदायिकवाद का, हिंदू सांप्रदायिकता का उदय भी हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा। हिंदू सांप्रदायिकता का उदय ठीक है, ये हमको देखने को मिलेगा इसी चैप्टर के अंदर, चैप्टर नंबर 32 के अंदर, ठीक है। और खास बात यह है कि जो जैसे मुस्लिम्स की डिमांड थी पृथक निर्वाचक मंडल की, तो ये पृथक निर्वाचक मंडल, पृथक निर्वाचक मंडल इत्यादि जो हैं इनके ऊपर हमारी चर्चाएं बनेंगी इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर। चैप्टर नंबर 33 की बात करेंगे तो इसमें मोहम्मद अली जिन्ना और दूसरे जो, अब देखिए इसमें हिंदू और मुस्लिम विरोध सीधे सीधे देखने को मिलेगा। तो कई चीजें हैं जो हमको चैप्टर नंबर 33 में पढ़ने को मिलेंगी। सबसे पहले तो आर्थिक पृष्ठभूमि समझेंगे। जिन्ना की सांप्रदायिक मांग क्या है, इनकी जो सांप्रदायिक मांग है वो क्या है, सांप्रदायिक मांग जो है इनकी वो क्या है, इसके ऊपर डिस्कशन रहेगा, ठीक है। गोलवलकर का जो विरोध है वो हमें समझ में आने को मिलेगा, देखने को मिलेगा। जिन्ना जिस प्रकार से सांप्रदायिक परिणति तैयार करते हैं उसी प्रकार से गोलवलकर जो है उसका विरोध करते हैं और गोलवलकर हिंदू जो सांप्रदायिकवाद है उसको बढ़ावा देते हैं। तो एक प्रकार से घृणा का जिहाद जो है वो हमको देखने को मिलता है। विभाजन एक तरीके से मानसिक विभाजन, यहाँ से मन में विरोध हिंदू मुस्लिम का होना शुरू होता है, तो विभाजन की अपरिहार्यता जो है वो यहीं से विकसित होनी शुरू हो जाती है। चैप्टर नंबर 34 की बात करेंगे तो त्रिपुरी के संकट से क्रिप्स मिशन तक का जो इतिहास है वो समझने का प्रयास किया जाएगा। जब भी हम त्रिपुरी का नाम लेते हैं तो सुभाष चंद्र बोस का नाम याद आ जाता होगा आपको। सुभाष चंद्र बोस और गांधी जी जो थे इनके इनके आप, आपस में संबंध कैसे थे इसके ऊपर, यानी गांधी वर्सेस सुभाष, ये थोड़ा सा हमको इसमें पढ़ना पड़ेगा। सुभाष जी ने फिर कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया, तो वो इस्तीफा क्यों दे दिया उसके ऊपर डिस्कशन होगा। सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध जो हुआ, उसमें किस प्रकार की स्थितियां भारत के संदर्भ में बनी, इसके ऊपर डिस्कशन होगा। व्यक्तिगत सत्याग्रह चलाए गए, क्रिप्स मिशन आया तो क्रिप्स मिशन की सीमाएं क्या थीं, इनकी जो बाउंड्रीज थी वो क्या थी, ठीक है, उनके ऊपर डिस्कशन रहेगा, ठीक। तो ये सारी चीजें आपकी चैप्टर 34 में रहेंगी। चैप्टर 35 भारत छोड़ो आंदोलन और आजाद हिंद फौज का है। सीधे सीधे तौर पर ये स्थिति ऐसी है जिसमें करो या मरो, करो या मरो, ठीक है, ये वाली स्थिति क्रिएट हुई है, ये नारे दिए गए हैं, ठीक है। विद्रोह का माहौल यहां पर तैयार हो चुका है, विद्रोह का पूरा का पूरा माहौल बना हुआ है, तो ये माहौल कैसा है इसके ऊपर डिस्कशन रहेगा। गांधी जी इस दौरान कुछ उपवास रखते हैं, तो गांधी जी के जो उपवास हैं, गांधी जी के गांधी जी के उपवास, उनके ऊपर डिस्कशन थोड़ा सा करेंगे। समानांतर सरकारें, पैरेलल गवर्नमेंट्स बनती हैं और खास तौर से आजाद हिंद फौज, आजाद हिंद जो फौज है उसके ऊपर डिस्कशन किया जाएगा। इसकी क्या भूमिका रही है ये हमको यहाँ पे समझ में आएगा। फिर बात करेंगे चैप्टर नंबर 36 की। तो इसमें विश्व युद्ध के बाद की राष्ट्रीय लहर जो है वो कैसी है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो हुआ है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बेसिकली यहाँ पर बात हो रही है। उसके बाद किस प्रकार की राष्ट्रीय लहर है, जन उत्साह की जो वापसी है वो हमको देखने को मिलेगा। तमाम प्रकार के इस दौरान जो युद्धबंदी बनाए गए थे उन युद्धबंदियों की सहायता से जो समर्थन मिला, युद्धबंदियों का समर्थन, उस समर्थन से कैसे राष्ट्रीय आंदोलन को आ, हवा दी गई या यूं कह सकते हैं कि साथ दिया गया, वो हमको समझना पड़ेगा। तमाम प्रकार के विरोध की घटनाएं यहाँ पर घटित होती हैं, वो हम समझेंगे। स्वाभाविक सी बात है कि ये ब्रिटिश सरकार का आखिरी दौर था, तो ब्रिटिश सरकार का आखिरी दौर, ब्रिटिश सरकार का आखिरी आखिरी दौर, इसके बारे में हम लोग पढ़ रहे होंगे। आज़ादी और विभाजन, भारत का जो विभाजन है उसके ऊपर चर्चा रहेगी हमारी। कांग्रेस और विभाजन को लेकर के हम लोग चीज़ों को पढ़ रहे होंगे। कांग्रेस की क्या भूमिका रही है, मतलब कांग्रेस का क्या सोच रही है, उसके ऊपर हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करेंगे। कांग्रेस के सामने किस प्रकार की समस्याएं आई, कांग्रेस और विभाजन के रूप में हम उसको पढ़ रहे होंगे। विभाजन का यहाँ पर जो मतलब है वो भारत के विभाजन की बात हो रही है, क्योंकि भारत अब विभाजन की तरफ बढ़ना शुरू हो रहा है, तो उसके ऊपर डिस्कशन रहेगा, ठीक है। फिर चैप्टर नंबर 38 जो है ये राष्ट्रीय आंदोलन की दीर्घकालीन रणनीति के ऊपर चर्चा होगी कि क्या राष्ट्रीय आंदोलन मतलब कैसे आगे चलाया जाना है, वर्चस्व का संघर्ष यहाँ देखने को मिलेगा, कुछ संसदीय प्रणालियां देखने को मिलेंगी, संसदीय प्रक्रियाएं देखने को मिलेंगी। गांधी जी अपनी अहिंसा को आ, को लाना चाहते हैं तो उनकी अहिंसा के सवाल को लोग किस प्रकार से देख रहे हैं, वो सारी चीजें हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। चैप्टर नंबर 39 की बात कर लेते हैं तो राष्ट्रीय आंदोलन के वैचारिक आयाम जो हैं वो क्या हैं। वैचारिक आयाम का संदर्भ यहाँ पर ऐसे है जैसे कि मान लेते हैं कि राष्ट्रीय आंदोलन है तो ये क्यों चलाए गए हैं, लोकतंत्र के लिए चलाए गए हैं। तो लोकतंत्र क्या है और लोकतंत्र के प्रति प्रतिबद्धता क्या होगी, लोकतंत्र के प्रति प्रतिबद्धता कैसी रखी जाए, इसके ऊपर डिस्कशन हमारा इस पर्टिकुलर टॉपिक में चैप्टर नंबर 13 में रहेगा। नागरिकों को क्या अधिकार दिए जाएं, क्या उनके पक्ष होने चाहिए, नागरिक अधिकारों के पक्षधारी कौन-कौन लोग हैं, आर्थिक विकास को किस तरीके से डेवलप करना है, साम्राज्यवादी जो रुझान है वो क्या है, गांधी जी के क्रांतिकारी विचार क्या हैं, वो सब चीजें आपको चैप्टर नंबर 39 में देखने को मिलेंगी। एंड एट the last Bharat का औपनिवेशिक प्रभाव, भारत पर औपनिवेशिक प्रभाव, यानी जो लगभग मोर देन 250 इयर्स का जो शासन रहा है, उस शासन का, उस औपनिवेशिक शासन का भारत पे क्या प्रभाव पड़ा है, यही है हमारा टॉपिक नंबर 40, यही है हमारा अध्याय नंबर 40। ठीक है, तो ये कुल मिलाकर के हमने जो 40 अध्याय हैं उनका एक एक स्वरूप आपके सामने प्रदर्शित किया है, इन्हीं को विस्तारित रूप से अलग अलग दिन अलग अलग चैप्टर्स के रूप में हम लोग पढ़ रहे होंगे। आशा करते हैं कि आप सब लोग तैयार रहेंगे। आज के इस आज के इस सेशन में आपको ये पता चल गया कि हम क्या पढ़ने वाले हैं एग्जैक्टली, ठीक है, हम किस तरीके से चीज़ों को रखने वाले हैं, किस तरीके से चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। तो जल्दी ही पहला जो चैप्टर था हमारा अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। अब आपको यहाँ पे समझना है, जैसे विपिन चंद्रा जी की जो किताब है, विपिन चंद्रा जी की जो किताब जो मैंने पहले कवर कराई है, जिसमें हम भारत का स्वतंत्रता संघर्ष, अब जैसे ये ये जो टॉपिक है आपका, यहाँ पे देखिए, ये भारत का स्वतंत्रता संघर्ष है, और जब हम इस किताब की बात करते हैं तो ये आधुनिक भारत का इतिहास है। दोनों में डिफरेंसेस हैं। बेसिकली ये वाली जो किताब है आधुनिक भारत का संघर्ष, ये शुरू होती है 1707 से, डिक्लाइन ऑफ मुगल से, और ये वाली जो किताब है ये शुरू हो रही है अठारह सौ सत्तावन से, अठारह सौ सत्तावन से। तो जो स्वतंत्रता संघर्ष है वो 1707 से नहीं शुरू हो रहा है, वहां से आधुनिक भारत शुरू होता है। आधुनिक भारत का एक विशेष खंड है जो इस किताब में कवर किया गया है, जिसके अलग अलग अध्याय मैंने आपको यहाँ पर बताए अभी, ठीक है। तो ये सब अध्याय जो आपने यहाँ पर पढ़े उसके बारे में मैंने आपको बताया अभी थोड़ी देर पहले। तो आज के टॉपिक में, आज के सेशन में फिलहाल इतना ही रखते हैं। आपको अच्छी तरीके से इंट्रोडक्शन मिल गया होगा, जानकारी मिल गई होगी। जाने से पहले मैं फिर बता दूं, कल इसमें लास्ट डेट है, इसलिए आज ही एडमिशन ले लीजिए। इतने सस्ते में आपको प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू तक का एक बढ़िया तरीके से, एक सही तरीके से कोई भी पढ़ाने वाला बैच नहीं मिलेगा कभी भी, तो इसलिए ज़रूर इसका लाभ उठाएं। दीपावली से बड़ी छूट कभी भी आपको StudyIQ में देखने को शायद ही मिलेगी। तो आप देखिए, विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करना है आपको। विरद लाइव कोड का प्रयोग करके आप आराम से बाईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में इस बैच को प्राप्त कर सकते हैं। पंद्रह तारीख से इसमें मैं आपको इतिहास पढ़ा रहा हूं, ठीक है, तो आप इसमें इतिहास पढ़ें, ठीक। इंग्लिश का भी बैच शुरू होगा, अगर आप इंग्लिश के स्टूडेंट हैं तो आप इंग्लिश मीडियम का बैच ले सकते हैं। इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो पंद्रह तारीख से ये भी बैच, यानी आज ही से ये भी बैच शुरू हो जा रहा है, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसमें अमित किल्होर और इसमें जो है राहुल सागौरकर सर जो है वो पढ़ा रहे हैं, और इसमें मैं पढ़ा रहा हूं, तो आप ज़रूर इसमें जुड़ें, दीपावली सेल का लाभ उठाएं। साथ ही साथ आपको मैं फिर से बता देना चाहता हूं, हिंदी साहित्य इत्यादि या फिर दूसरे ऑप्शनल जो हैं वो आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। अन्य ऑप्शनल जो हैं वो बाइलैंग्वल हैं, हिंदी साहित्य तो हिंदी में ही रहेगा, इसके लिए भी आप विरद लाइव कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अट्ठारह हज़ार की बजाय ये तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में अभी उपलब्ध है। तो आज का सेशन तो यहीं पर मैं करता हूं समाप्त। कल पहले अध्याय के साथ जुड़ना ना भूलिएगा। कितने लोग तैयार हैं कल के पहले अध्याय के लिए, जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए। सेशन को लाइक करिए, इस लिंक को शेयर कर दीजिए अधिक से अधिक। जो लोग इस चैनल पे नए हैं, पहली बार आए हैं, वो सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस करके जरूर जाएं, जिससे कि इस तरीके के इंपॉर्टेंट जो आपके सेशंस हैं वो आपसे कभी भी मिस ना हो, आप उन्हें आसानी से देख सकें। आपका समय शुभ हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ लेते हैं अलविदा। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.